Hello, good morning. सुबह के पौने बारह के आसपास बज चुके हैं। मैं थोड़ा दो चार मिनट लेट हुआ हूँ, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ हमेशा की तरह, लेकिन क्या करूँ, मैं देर करता नहीं, देर हो जाती है। But I am here and today we are going to talk about some very important aspects of creating a character, और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स है बिलीफ और कन्विक्शन। अब हम क्या कर रहे हैं, हम लोग दो तीन चीज़ें कर रहे हैं। हम hi Vitthal, good morning. Vitthal is here and somebody else is also here. मैं दो लोगों को देख रहा हूँ और मुझे पता है कि पाँच सात मिनट में यहाँ पे बहुत सारे लोग आ जाएंगे। Manu Honey, thank you so much. तीसरा भी कोई आ गया। खैर मैं लोग नहीं गिनते रहूँगा, मैं आगे बढ़ता हूँ। आज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें बताने वाला हूँ। उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है बिलीफ एंड कन्विक्शन। तो एक बिलीफ और कन्विक्शन का एक एक्सरसाइज है जो मैं आपको करवाऊंगा। जैसा मैंने पहले ही बताया है कि when you practice something again and again, like your religion, like your, hi Mehul, good morning. Mehul Surti is a wonderful music director, जैसे मैंने पहले भी बताया था। So when you practice something again and again and again, it could be your thought, it could be your ideology, it could be your religion. आप जिस चीज़ को बार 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 करते रहते हैं, बार बार प्रैक्टिस करते रहते हैं, वो चीज़, वो प्रैक्टिस सिर्फ फिजिकल प्रैक्टिस नहीं है, वो साइकोलॉजिकल प्रैक्टिस भी हो सकती है। गुड मॉर्निंग मेहुल। तो आ, वो जो प्रैक्टिस आपकी चलती रहती है, वो प्रैक्टिस धीरे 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 जब आप वो चीज़ को करते रहते हैं करते रहते हैं, तो वो आपके बिलीफ में कन्वर्ट हो जाती है। और बिलीफ जब बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, जब आपको लगता है कि इसके अलावा और कोई चीज़ नहीं हो सकती है, तब उस चीज़ में आपका बिलीफ बन जाता है। और वो बिलीफ जब बिल्कुल स्ट्रांग हो जाता है, जब आप कन्विंस हो जाते हो कि जो कुछ मैंने किया वो बिल्कुल मैं सही कर रहा हूँ और उस वही सत्य है, तब वो कन्विक्शन बन जाता है और वो कन्विक्शन ही आपको ट्रूथ की तरफ ले जाता है। तो आज मैं आपको बिलीफ और कन्विक्शन को कैसे फिजिकली अचीव किया जाए, एक तो होता है मेंटल, लेकिन आपकी जर्नी जो होती है वो मेंटल, फिजिकल टू मेंटल होती है। जैसे कोई श्लोक अगर आप बोलते हो, कोई भगवान का नाम लेते हो, अगर वो आप फिजिकली बोलते रहो बोलते रहो, बार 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 करते रहो, तो करते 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 धीरे धीरे आपका बिलीफ बन जाता है उस चीज़ के बारे में। ये हर चीज़ पर लागू होता है, चाहे आप डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, कैमरामैन हो, फोटोग्राफर हो, आप साइंटिस्ट हो, आप जो कोई भी हो, आप जो काम कर रहे हो उस काम को रिपीटेटिवली करते जाते हैं, उस काम में आपका बिलीफ बनता है और वो बिलीफ ही कन्वर्ट होता है कन्विक्शन में, और कन्विक्शन जब हंड्रेड परसेंट हो जाता है तो वो ट्रुथ हो जाता है, ट्रुथ में बदल जाता है आपका ट्रुथ। ज़रूरी नहीं कि वो ज़माने का ट्रुथ हो, लेकिन वो आपके कैरेक्टर का ट्रुथ, आपका अपना ट्रुथ हो जाता है। और ट्रुथफुल अभिनय देखना ही लोग पसंद करते हैं, उसी की सारी स्ट्रगल हम कर रहे हैं। तो आज मैं आपको एक बिलीफ और कन्विक्शन का एक बहुत सुंदर, बहुत छोटा सा एक्सरसाइज करवाऊंगा, वो एक्सरसाइज करेंगे। उसके अलावा आज मैं आपको फिर से आपकी स्क्रिप्ट के बारे में मैंने बता चुका हूँ कि जो कैरेक्टर आपने चूज कर लिया है, जिस कैरेक्टर को आप परफॉर्म करने वाले हो, जिसका वीडियो शूट करके आप मुझे भेजने वाले हो और मैं अपना वीडियो शूट करके आपको भेजने वाला हूँ, उस कैरेक्टर की जो स्क्रिप्ट है उसको अभी हमको परफॉर्म नहीं करना है। मैं पहले भी बता चुका हूं कि ज़्यादातर एक्टर्स गलती क्या करते हैं, ज़्यादातर एक्टर्स पहले ही hi Sufi Manoj, hi Nishu Kher, hi Sajjad, how are you, Ramadan मुबारक भाई, आ, सारे मुस्लिम भाइयों को रमदान मुबारक और सारे हिंदू भाइयों को भी रमदान मुबारक। रिलीजन को छोड़े तो हम सब एक जैसे ही है और रिलीजन का सही मतलब तभी निकलता है जब हम दूसरों से प्रेम कर सके। So let's not go into a preachy zone, but if Uh, what I was saying that you are not allowed from my side to perform your script right now. We will come to that and we are very close to that. अगले दो तीन सेशंस के बाद हम परफॉर्मेंस के ऊपर चले जाएंगे, लेकिन फिलहाल मैं आपको तरीके बता रहा हूं जिन तरीकों से आप अपनी स्क्रिप्ट को इजीली याद कर सकते हैं बिना एफर्ट्स लिए। आप अपने स्क्रिप्ट को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर सकते हैं। आपको करना क्या है, आपको एफर्ट याद करने का नहीं लेना है। बिल्कुल भी ये नहीं सोचना है कि मुझे स्क्रिप्ट याद करनी है। आपको अपने स्क्रिप्ट न्यूट्रली, ऐसे जैसे आप वो नहीं कर रहे हो वैसे आपको उस स्क्रिप्ट को ऑब्जेक्टिवली बार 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 पढ़ते रहना है। उसके मैं कई सारे तरीके दिखा चुका हूं और वो तरीके मैं इसलिए दिखा चुका हूं क्योंकि जब आप एक स्क्रिप्ट बार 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 पढ़ते हैं, ये मेरा अनुभव है, मेरे दोस्तों का अनुभव है, जिन एक्टर्स को मैं ट्रेन करता हूं उनका भी अनुभव है कि जब आप एक ही स्क्रिप्ट को बार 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 पढ़ते रहते हो तो कभी-कभी ये मामला बोरिंग हो जाता है। तो उस बोरियत से बचने के लिए मैं कुछ एक्टर के एक्टर नुमा जो तरीके हैं उन तरीकों को मैं आपको बता चुका हूं। उसमें दो एक तरीके मैं आपको और बताऊंगा, लेकिन ये सब बताने से पहले मैं एक छोटा सा जेन स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। वो स्टोरी बहुत इंपॉर्टेंट है समझने के लिए, क्योंकि वो जब आप उसका अंत समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि क्यों समझना ज़रूरी है। तो स्टोरी कुछ ऐसी है कि एक बहुत बड़े जैन संत थे, एक जैन साधु थे, वो कहीं बहुत ऊंचे पहाड़ पर रहते थे और वहां पे अपना जैन प्रैक्टिस करते थे, अपना बुद्धिज्म प्रैक्टिस करते थे। Hi Grusha Kapoor, good morning. Hi Rahul Jadhav, good morning. Thank you so much for being here. तो जैन स्टोरी मैं कंटिन्यू करता हूं, अभी मैं किसी को गुड मॉर्निंग नहीं कह पाऊंगा। तो एक जैन संत जो थे वो एक बहुत बड़े जैन मास्टर थे, वो बहुत ऊंचे पहाड़ पर रहते थे कहीं जापान में।
तो उनकी बहुत चर्चा थी, लोग उनके बारे में बहुत जानते थे और कहते थे कि इससे बड़ा कोई संत नहीं है। अगर आपको एनलाइटमेंट चाहिए, अगर आपको ज्ञान की प्राप्ति करनी है तो इस संत के पास जाना चाहिए। तो टोक्यो में किसी प्रोफेसर ने इस बारे में सुना और वो प्रोफेसर ने सुना और प्रोफेसर चूँकि जानकार खुद था, खुद पढ़ा लिखा था, तो उसके अपने बहुत सारे आइडियाज़, अपने बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स थे, बहुत सारी चीज़ों के बारे में वो अवेयर था, तो वो सब नॉलेज भरा हुआ था। लेकिन उसने सोचा कि मैं जाकर देखता हूँ कि ये जैन साधु मुझे नया क्या सिखा सकता है, let me go and see. तो जब वो जैन साधु के पास वो पूरा पहाड़ चढ़ते चढ़ते बहुत मुश्किल रास्तों से होते होते वो अल्टीमेटली जैन साधु के, वो जैन मास्टर के आश्रम तक, उसकी जो रहने की जगह थी वहाँ तक वो पहुँच गया। अब वो पहुँच गया तो वो इधर उधर ढूंढ रहा है, लेकिन जैन साधु कहीं दिखाई नहीं दे रहा है। वो अपना जंगल में कुछ अपने काम से गए होंगे, कुछ फ्रूट्स व्रूट्स लेने के लिए, कुछ खाना बटोरने के लिए गए थे। और जब वो वापस लौटे तो उस प्रोफेसर को उन्होंने देखा। जब उन्होंने प्रोफेसर को देखा तो उन्होंने प्रोफेसर को पूछा, पहले तो वेलकम किया उनकी ट्रेडिशन के हिसाब से, और फिर पूछा कि किस लिए आए हो। तो जैन मास्टर को प्रोफेसर ने जवाब दिया कि मैं आपसे ज्ञान लेने के लिए आया हूँ, मैं एनलाइट होना चाहता हूँ, मैं थोड़ा आगे बढ़ना चाहता हूँ अपने नॉलेज में, मैं इसलिए आपके पास आया हुआ हूँ। तो जैन मास्टर ने कहा कि ओके वेरी गुड, बैठिए। फिर वो बैठे और ट्रेडिशन के हिसाब से जैन मास्टर ने चाय की दो छोटे-छोटे कप निकाले, उनको चाय दे दी। प्रोफेसर साहब को केटली से चाय डाली, प्रोफेसर साहब को चाय दे दी। फिर अपनी चाय का कप रखा और वो चाय के कप में चाय डाले, डालते गए डालते गए, कप पूरा भर गया। प्रोफेसर साहब को लगा कि अब मास्टर रुक जाएँगे, लेकिन मास्टर रुके नहीं। वो चाय के कप में चाय डालते ही गए, डालते ही गए, डालते ही गए, डालते ही गए और चाय का कप ओवरफ्लो होने लगा, बाहर चाय गिरने लगी, बहुत सारी चाय गिर गई। तब अब वो प्रोफेसर से रहा नहीं गया तो उन्होंने रोक दिया, करे बस रुक जाइए मास्टर, क्या कर रहे हैं आप, सब कुछ नीचे गंदा कर रहे हैं। तो जैन मास्टर ने उनको समझाया कि अगर कप भरा हुआ हो, उसके अंदर अगर मैं चाय डालता जाऊंगा तो वो चाय बाहर गिरेगी और सब कुछ गंदा करेगी। तो कहने का मतलब उनका ये था कि प्रोफेसर साहब, आप ऑलरेडी आपका कप भर के हुए बैठे हो, जब तक वो कप खाली नहीं होगा तब तक मैं जो कुछ भी आपको दूंगा वो आप होल्ड ही नहीं कर पाओगे, वो गिर जाएगा, वो खराब हो जाएगा। वैसे ही आप अगर अपने प्री कंसीव्ड नोशन के साथ इन सेशंस को फॉलो कर रहे हो, अगर आप ये सोच रहे हो कि सिर्फ ये बातें सुनने से मेरा कल्याण हो जाएगा या मैं अच्छी एक्टिंग करने लगूंगा, तो आप भूल जाइए। सबसे पहले अगर आपका कप भरा हुआ है तो उस कप को खाली कर दीजिए। सबसे इंपॉर्टेंट ये है to learn to forget. Unlearning is very very important. जब तक आप अपने आप को बिल्कुल न्यूट्रल नहीं कर पाएंगे तब तक आप नई चीज़ों को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे। और ये आपको इसके लिए कोई बहुत बड़ा वैज्ञानिक होने की ज़रूरत नहीं है। It is not a rocket science. बहुत आसान सी समझने वाली बात है कि अगर आप ऑलरेडी बहुत सारे आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट्स को अपने अंदर भर के चल रहे हैं तो आप नया कुछ ग्रहण कर ही नहीं पाएंगे, नया कुछ हासिल कर ही नहीं पाएंगे। इसलिए it is very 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 important that you come to me और come to go to anybody with the blank page in your head. You could be a greatest designer, you could be a greatest engineer, you could be a greatest scientist, you could be a greatest actor, but you can be great only by allowing more to yourself. और वो मोर कब अलाउ होगा? जब पहले से जो भरा हुआ है उसको खाली रखा जाए। है उसको रखिए, उसका अपने आप को सम्मान भी होना चाहिए, उस नॉलेज का, उस ज्ञान का एक आत्मविश्वास भी होना चाहिए, लेकिन घमंड नहीं होना चाहिए उसका। हमको, हमको अगर ग्रेटनेस की तरफ बढ़ना है, हमको अगर बेटर होना है, हमको एनलाइटेंड होना है, तो हमको बार बार अपने आप को ये याद दिलाना होगा कि अभी मैं कुछ नहीं जानता हूँ, अभी मुझे और आगे बढ़ना है। जैसे मैंने कल भी क्यूरियोसिटी के बारे में बात करी थी कि क्यूरियस रहना बहुत ज़रूरी है, as an actor also, as a human being also. So very very important that you have your slate blank. Clean it. If it gets written everything, then clean it, because it is going to be stored in you. It is not going to go anywhere. So it is very very important that you keep it away. Okay, तो ये ज़ेन स्टोरी से मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। बहुत लोग मैं देख रहा हूँ कि आज नए जुड़ रहे हैं, तो उन सब से मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि if you want to uh, go ahead in this journey with me, please go and watch my earlier sessions. There are 17 sessions. If you could watch those and if you can follow that, you can easily go ahead on this journey with me. दूसरी बात कि ये सारे सेशंस अब धीरे-धीरे 8 सेशंस अवेलेबल हो चुके हैं, बाकी के सारे सेशंस भी अवेलेबल हो जाएंगे on our YouTube channel which is called Rolexplore Studios. You can easily go there and you can go through the whole playlist and you can always better yourself. Now आज की दो इंपॉर्टेंट बातें, हम मैंने पहले भी बताया कि हम तीन काम कर रहे हैं। हम पहला काम ये कर रहे हैं कि जो हमारा कैरेक्टर हम प्ले करने वाले हैं, जिस कैरेक्टर का वीडियो आप मुझे बनाकर भेजने वाले हैं और मैं अपने कैरेक्टर का वीडियो सबके साथ शेयर करने वाला हूं, उसके लिए हम मटेरियल इकट्ठा कर रहे हैं। तो अब तक हमने कैरेक्टर की ऑटोबायोग्राफी लिख ली है, उसके सेंसेस को डिस्कवर कर लिया है, उसके सीक्रेट्स को डिस्कवर कर लिया है, उसके फेवरेट्स, उसके, नॉट सो फेवरेट, उसके न्यूट्रल एसोसिएशन जिन चीज़ों के साथ, जिन घटनाओं के साथ है, वो डिस्कवर कर लिया है। उसके अलावा हमने उसके ड्रीम्स और उसके सेक्सुअल ओरिएंटेशन के बारे में भी बात कर ली है, वो भी मुझे लगता है कि आपने डिस्कवर कर लिया होगा। जिस जिसने किया है उसका मैं शुक्रिया करता हूँ, इसलिए शुक्रिया करता हूँ कि जितना आप करोगे उतना ही ये प्रोसेस और इंटरेस्टिंग बनता चला जाएगा। जो लोग, मैं देखता हूं कि जब वीडियो लाइव होता है तो 14, 15, 20, 25 से ज़्यादा लोग नहीं होते हैं, लेकिन शाम तक वीडियो के व्यूज़ 200-250 के ऊपर निकल जाते हैं। तो वो 200-250 लोग जो ये वीडियो को देख रहे हैं, इन वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं, उनसे मैं खास रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप भी अपने कैरेक्टर को क्रिएट कीजिए, कैरेक्टर का ऑटोबायोग्राफी लिखिए, कैरेक्टर के सेंसेस लिखिए, कैरेक्टर के सीक्रेट्स लिखिए, कैरेक्टर के ड्रीम्स, डिज़ायर्स, कैरेक्टर के लाइकिंग्स, डिसलाइकिंग्स, उसके न्यूट्रल एसोसिएशन जिन जिन बातों के साथ है वो लिखिए, उसके ड्रीम्स के बारे में लिखिए, उसके सेक्सुअल ओरिएंटेशन के बारे में लिखिए। उस तब जितना आप ज़्यादा मटेरियल इकट्ठा करोगे उतना आप कैरेक्टर के और करीब पहुंच पाओगे। उसके बाद हमें कैरेक्टर में फिट होना है या कैरेक्टर को हमारे अंदर फिट करना है, that decision we will take and will go ahead with this journey. Now मैंने आपको बताया था कि आप अपनी स्क्रिप्ट को और कई सारे तरीकों से पढ़ सकते हैं, तो उसमें दो तरीके मैं आज आपको बताना चाहता हूं। First is holding on your pitch. जैसे मैंने कल बताया था, लास्ट तरीका ये बताया था कि आप अपना पिच, वॉल्यूम, स्पीड, जो जो एक स्पीच के तीन एलिमेंट्स है, एक तो है पिच, एक तो है वॉल्यूम, एक तो है स्पीड, इसको कैसे प्रैक्टिस किया जाए उसका एक्सरसाइज मैं सेशन नंबर सेवन में बता चुका हूं। कल मैंने बताया था कि आप, मैंने बहुत सारे तरीके बताए थे डिस्टॉर्ट करके और भी एक दो तरीके बताए थे, और उसके अलावा मैंने एक तरीका बताया था कि आप अपना पिच, वॉल्यूम, स्पीड, ये तीनों एलिमेंट को एक साथ डाल दीजिए। आज मैं ये चाहता हूं कि आप अपने पिच को, आप अपनी स्पीच को अलग-अलग पिच में ट्राई कीजिए। फॉर एग्जाम्पल, मेरा लाइन है, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है, ना तो मैं किसी पर हुकूमत करना चाहता हूं, ना तो किसी को फतेह, मैं सबों की मदद करना चाहता हूं। ये मेरा जो कैरेक्टर मैं प्रिपेयर कर रहा हूं उस कैरेक्टर का पहला पैराग्राफ है। तो मैंने बताया कि आप बार बार स्क्रिप्ट को पढ़िए, don't try to remember it, don't try to perform it, क्योंकि ज़्यादातर एक्टर्स का प्रॉब्लम ये होता है कि स्क्रिप्ट हाथ में आते ही हम परफॉर्म करना शुरू कर देते हैं और उस वजह से उस एक तरीके से ही हम परफॉर्म कर पाते हैं, दूसरे तरीकों से हम ढूंढते भी नहीं, हम उस तरफ जाते भी नहीं है। So that is why don't start performing your speech, don't start creating the the speech pattern right now, just try to break it. जैसे मैंने कल बताया था कि जंबलिंग अप करके अपने लाइंस को पढ़िए। आज मैं चाहता हूं कि आप तीनों जो एलिमेंट्स है स्पीच के, जैसे हो गया पिच, वॉल्यूम और स्पीड, उन तीनों को अप्लाई करते हुए अपने लाइंस पढ़िए। फॉर एग्जाम्पल मेरा लाइन है माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। तो इसको मैं पहले नीचे वाले पिच में बोलूँगा, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। पिच थोड़ा ऊपर लूँगा, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता। तो आप अलग अलग पिच में जब उसको बोलेंगे तो अपने आप आप बहुत बार उस स्क्रिप्ट को पढ़ चुके होंगे। और मैं इसलिए कह करने के लिए कह रहा हूं ताकि स्पीच जो है वो आपकी हो जाए, आपकी बन जाए। और जब वो आपकी बन जाएगी तो अपने आप वो निकलेगी। जब आप परफॉर्म कर रहे होंगे तब आपको लाइंस याद करने जैसे मिनिस्कुअल और नॉट सो इम्पॉर्टेंट एक्टिविटी पे एफर्ट नहीं लगाना पड़ेगा। तब आपका एफर्ट लगेगा ट्रुथ के ऊपर, तब आपका एफर्ट लगेगा टाइम एंड स्पेस के ऊपर, तब आपका एफर्ट लगेगा सामने वाले एक्टर को बेटर परसीव करने में, और वो आपके ट्रुथफुल रिएक्शंस को जनरेट करेगा। तो पहले पिच कर लिया, अब उसके बाद दूसरा तरीका है कि हम स्पीड करें, तो हम स्लो से शुरू कर सकते हैं। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। पढ़ना ही है, याद नहीं करना है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। सो ये एक तरीका हो गया। दूसरा, तीसरा तरीका क्या है? वॉल्यूम। आप अपना वॉल्यूम बढ़ाते जाइए या कम करते जाइए तो उतने तरीके से आप पढ़ लेंगे। उसके अलावा मैंने एक और तरीका आपको बताना है, वो तरीका है इन चेंजिंग पोस्चर्स। आप एक पोस्चर ऐसा कर सकते हैं, अपने आप को सिकुड़ के बोल सकते हैं, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है, इस तरह से पढ़ा। फिर आपने ऐसे करके पढ़ा, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। फिर आपने ऐसे करके पढ़ा, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। फिर आपने ऐसे पढ़ा, माफ़ करना मैं शहंशाह नहीं बनना चाहता, ये मेरा काम नहीं है। सो जैसे मैं आपको साइकोलॉजिकली तोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ, वैसे ही आप फिजिकली भी टूटेंगे जब आप अपने स्पीच को इस तरह से अलग अलग पोस्चर्स में आप करते चले जाएंगे। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि मैं आपको किसी एक खाके में बनता हुआ नहीं देखना चाहता।
अगर एक खाके में बांध के आप अपना परफॉर्मेंस करेंगे तो सिर्फ वही एक तरीका होगा आपके पास परफॉर्म करने का, दूसरे तरीके नहीं होंगे। अभी जो हम काम कर रहे हैं, हम अभी हम ये काम कर रहे हैं कि हम अनलर्न करें, हम तोड़े, हम बहुत सारे अलग-अलग तरीकों से एक स्पीच को बोलने की कोशिश करें, पढ़ने की कोशिश करें बोलने से ज़्यादा, तो हमारी स्क्रिप्ट हमको बिना एफर्ट याद भी होती जाएगी और हम किसी एक परफॉर्मेंस के तरीके में नहीं फंसेंगे। और परफॉर्म कब करना है, जीना कब है कैरेक्टर को, जब आपके सामने कैमरा लग जाए, जब डायरेक्टर साउंड रोल करने का ऑर्डर दे चुका हो, जब डायरेक्टर कैमरा रोल करने का ऑर्डर हो दे चुका हो, वो समय है अपने आप को बटोरने का। जब डायरेक्टर आप अपना काम कर रहा है उस वक्त एज एन एक्टर आपका काम है कि आप अपने आप को अपने ऊपर अटेंटिवनेस में ले आए। आप जो सेंसेस की एक्सरसाइज मैं बता चुका हूं, उन एक्सरसाइज के ज़रिए आप उस टाइम और स्पेस को अच्छे से परसीव कर, कर लें। और जब डायरेक्टर एक्शन बोले उसके बाद आपको जीना है वो कैरेक्टर, उसके बाद आपको बिल्कुल रियल ट्रुथफुल होकर वो कैरेक्टर जीना है। उस समय जीना है, उस समय प्रिटेंड नहीं करना है, उस समय परफॉर्म नहीं करना है, उस समय एक्टिंग नहीं करनी है। जब आप ये करना सीख जाएंगे, और यकीन मानिए कुछ भी करना आप तभी सीख सकते हैं जब आप उस चीज़ की जिसको करना चाहते हो उसकी बार बार लगातार प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस के अलावा there is no way that you can become anything. Like we have Murad Bhai Khetani. Murad Khetani is a producer of films like Kabir Singh, Notebook and many more. Murad Bhai is watching, thank you Murad Bhai for watching. और मुराद भाई के बारे में भी मुराद भाई की कहानी है, निसार खान देख रहे हैं, निसार भाई की भी कहानी है। निसार भाई हमारे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के सीनियर है। मुराद भाई ने भी, जैसा मुझे उनके बेटे से पता चला है, उन्होंने एज एन ईपी अपनी जर्नी शुरू की थी। उन्होंने वो काम करते रहे, करते रहे, करते रहे, प्रोडक्शन से बाहर नहीं निकले, तो करते करते मुराद भाई ने कबीर सिंह जैसी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म प्रोड्यूस कर ली। सो द प्रैक्टिस, मुराद भाई का नाम सामने आ गया, मुराद भाई सामने आ गए, तो मेरे मन में ये बात आ गई। तो आ, ये ये क्वालिटी होती है प्रैक्टिस की। अगर आप प्रैक्टिस करते चले जाएंगे, करते चले जाएंगे, तो जिस काम को आप कर रहे हैं वो आप बेटर करेंगे ही। इसलिए मैं प्रैक्टिस, पेशेंस और परसिस्टेंस पे बहुत ज़्यादा भार देता हूँ। पहले तो रिलैक्स हो जाइए। रिलैक्स इसलिए होना है कि हमारा कोई टेस्ट नहीं ले रहा है, हमको कोई जंग नहीं लड़नी है, हमको बस ट्रुथफुल अभिनय करना है। और ट्रुथफुल अभिनय करने के जो तरीके हैं वो भी कोई हार्ड वर्क नहीं है। वो आपको जंग के मैदान में जाके हमारे सैनिकों की तरह बंदूक उठा के नहीं लड़ना है, या हमारे लेबर्स की तरह खड्डे नहीं खोदने हैं, या हमारे फैक्ट्री वर्कर्स की तरह सामान नहीं ढोना है।
You have to read, you have to speak, you have to perform, you have to use your body. These are not hard works, these are all happy work. If you can change your psychology, if you can change your thought process, and everything is psychological, everything starts from here, even your performance starts from here. That is why it is very, very, very important that you practice. Have patience. Patience is to be happy, to be not happy. Happiness is again a myth. When you are patient, you just have to be calm and waiting. That is very important. And persistence is like, you know, you keep on doing and you keep finding the enjoyment. मेरी एक जूनियर है सावी के, जिन्होंने कहा this is wonderful what you are doing every day. Savi, thank you so much and I request you, कल मैंने तुम्हारा फेसबुक पे एक पोस्ट पढ़ा जिसमें तुमने लिखा था that you are missing your family, you are feeling very lonely. I felt really bad. I want you to request, though you are a certified National School of Drama graduate and you are very good as an actor, I know that, but you have worked with me also, but I want you to do go take yourself through this journey and I want you to create a character so that you get away from your boredom and we can justify this, this whole thing, uh, which is like, you know, let's make something out of, uh, this lockdown. So let's do that. Uh, Nisar भाई कह रहे हैं बहुत सूझी हुई, uh, बहुत सारे सरल तरीके से बहुत गहरी बातें कर लेते हो, बहुत खूब, thank you दादा। uh, निसार भाई मेरा उत्साह हमेशा बढ़ाते हैं और निसार भाई मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूं और मैं कोशिश करूंगा। मेरा मानना ये है कि ज्ञान, नॉलेज बहुत कॉम्प्लेक्स होता है। मैं चाहता हूं कि चीज़ें जो है वो सिंप्लीफाइड हो जाए और आप बहुत ही सीनियर और बहुत ही uh, बहुत सारा काम किए हुए थिएटर में, टेलीविज़न में, फिल्म्स में निसार भाई ने बहुत सारा काम किया है। तो निसार भाई ये बात आ, लोग, लोग शायद समझ जाए कि ultimately acting is to find that simplicity. Acting in front of camera is not adding a lot, but it is about removing a lot. And that is why we are going through that this process where we are trying to break ourselves physically, psychologically, mentally, emotionally. If we can break ourselves and if we can do things in a multiple ways, then we are free. अगर आपके लाइंस आपके अंदर इस तरह से बैठ चुके हैं कि आपको अगर कोई नींद से उठाए तो भी आप अगर अपने लाइंस आप एब्जॉर्ब कर चुके हो और बोल सको, तो जब आप परफॉर्म कर रहे हो you are free.
When you know about your emotions, when you know that you have to be truthful, you have to be be there in time and space. और उसका तरीका मैं बता चुका हूँ, ऑब्जेक्ट्स के थ्रू, अपने सेंसेस के थ्रू। अगर आप अपने आप को समय में रख सकते हैं, then it gets very simple. It is just about absorbing the other person completely, understanding and reacting to it. Even your lines are not dialogues. They are reaction, reaction to something. They are reaction to a situation, they are reaction to a thought, they are reaction to some whatever somebody is speaking or whatever somebody is doing. So it is very, very important that when you are working on your lines, when you are doing your lines, don't treat them as dialogues. They are not dialogues, they are reaction. Everything that you are doing in a film in front of camera is reaction. It is, it is, though it is action, but that action, for example, the shot is that you are coming out of your house, but that is reaction to your want to come out of house. That is why I say the actions are minimal. Reactions है सब कुछ. आपके लाइंस भी आपके रिएक्शंस है, आपके डायलॉग्स भी आपके रिएक्शंस है. Those reaction dialogues could be reaction to somebody's action, somebody's emotion, somebody's line, somebody's verbal sound. It could be anything, but every line, every dialogue that we consider dialogue is not dialogue, it's a reaction. So very important to understand. Now मैं आपको ये बातें बता चुका हूँ कि कैसे अपने स्क्रिप्ट को अपने अंदर लिया जाए। अब मैंने कल एक और बात कही थी, मैं कन्विक्शन और बिलीफ का एक सिंपल एक्सरसाइज आपको बताने वाला हूँ, लेकिन उससे पहले मैंने कल बोला था कि मैं जैसे हम अलग-अलग पर्सनालिटीज़ को मिलते हैं, जितने लोगों को मिलते हैं, जितने वातावरण में जाते हैं, उनको एब्जॉर्ब करते हैं, जैसे पर्सनालिटीज़ को एब्जॉर्ब करते हैं और उन पर्सनालिटीज़ का कोई ना कोई एट्रीब्यूट, कोई ना कोई असर हमारे ऊपर हमेशा के लिए रह जाता है, तो उनको भी आप खंगाल सकते हो एज अ कैरेक्टर। तो मैंने कल बोला था कि यहाँ ऑनलाइन जितने भी लोग आते हैं उनमें से कुछ लोगों को मैं पर्सनली मिला हूँ, कुछ लोगों को मैं जानता हूँ, तो मैं उनकी पर्सनालिटी से क्या-क्या एट्रीब्यूट्स मुझे मिले हैं वो मैं आपको बताते जाऊंगा। तो आज ब-, बाय चांस ज्ञान सहाय सर देख रहे हैं, जो कि बहुत बेहतरीन डीओपी है और उनसे मैंने काफ़ी कुछ सीखा है। तो मैं, अ, उनके सबकी पर्सनालिटी से मुझे क्या-क्या समझ में आया वो मैं थोड़ा ब्रीफली बता देता हूँ। जैसे ज्ञान सहाय सर की पर्सनालिटी से मुझे, हम एक शो करते थे, अ, टेलीविज़न शो करते थे, उसमें वो डीओपी थे, he was in charge of photography. तो Gyan sir was the senior most, uh, person in the crew, but he was most सहज।
सबसे सिंपलिस्टिक इंसान वो थे। तो ज्ञान सर की पर्सनालिटी से जो एट्रीब्यूट मेरे अंदर आया है वो सहजता है। निसार भाई को मैं ज़्यादा मिला नहीं हूँ, लेकिन निसार भाई की पर्सनालिटी से जितना मुझे समझ में आता है वो ये है कि he is very pointed towards whatever he is doing. Savi की पर्सनालिटी से मुझे जो बहुत बढ़िया चीज़ मुझे मिली है वो ये मिली है that she is always smiling, she is ready to talk, she is very very open about whatever she wants to share. Hardeep Singh मेरे दोस्त है, अ, उनकी पर्सनालिटी से मैंने देखा है कि ही इज, अ, उनसे मैंने एब्जॉर्ब किया कि he is always into his work, he is always ready to do something. Murad भाई की पर्सनालिटी से मैंने देखा है कि silence, that guy could be going through a whole, uh, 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 बहुत बड़ा तूफान अगर उनके अंदर मचा होगा, टॉर्नेडो चल रहा होगा, लेकिन निस-, आपको मुराद भाई हमेशा काम दिखेंगे। So calmness is the, the thing that I have taken from him. Prabhakar, Prabhakar की पर्सनालिटी से मैंने बहुत ही सुंदर चीज़ सीखी है और समझी है, और वो ये कि प्रभाकर जो है उसके अंदर the kid that we always try to suppress, हम अपने अंदर के बच्चे को हमेशा दबा के रखते हैं, वो मैंने प्रभाकर की पर्सनालिटी में देखा कि उसके अंदर का बच्चा हमेशा हमेशा जिंदा रहता है। जैसे वो छोटी-छोटी बातों में हमेशा एक्साइटेड रहता है कि जैसे पत्ते खेले, जैसे लूडो खेले, जैसे ये कर लें, जैसे खाना बना ले, सर मैं आपके लिए चाय बना दूं, तो that you know that that child in him is always alive and that I got through him. Jigar A Bhatt, Jigar Bhatt मेरे दोस्त है और मेरे होम टाउन में रहते हैं, उनकी पर्सनालिटी से मुझे मिला है the grit, the power to say truth. हमेशा वो उनका ट्रुथ हो सकता है, हम पॉलिटिकल डिस्कशन में नहीं जाएँगे, लेकिन to stick to your truth is very very difficult and that is what I learn from, uh, uh, Jigar. Uh, उसके अलावा कौन है जिनको मैं जानता हूँ यहाँ पे, जिनसे मैं मिल चुका हूँ? Rudradeep Chakraborty. Rudradeep is my junior from National School of Drama, but he that, that guy go around the world and he's teaching a lot of great people. He is perform, he is, uh, practicing his acting and his knowledge and his craft in Los Angeles, America, and I'm very happy for him. The great thing about Rudradeep that what I have learned from him is the way he communicates. There is always smile on his face. His pace is always very controlled. He means every word that he says. So that is what I observed in Rudradeep and I've learned from him. Paresh Panchal, uh, is one of my friend from my hometown. और परेश भाई के बारे में मैंने देखा है कि he is always, uh, he is in a jittery, uh, energy all the time. He wants to quickly do something, quickly, uh, finish something. He wants, he understands everything very quickly, and that quickness is what I've understood from Paresh Bhai.
आ, उसके अलावा कौन है जिनको मैं यहाँ जानता हूँ? ग्रुशा कपूर है, लेकिन ग्रुशा कपूर को मैं अभी तक पर्सनली नहीं मिला हूँ। कल उनके साथ फ़ोन पे बहुत सारी बात हुई, आ, उनसे मैं कुछ सीखा हूँ। विट्ठल पाटिल, विट्ठल के बारे में मैं उनको जानता हूँ बहुत आ, समय से, जब वो कोरियोग्राफी करते थे टेलीविज़न शोज़ में, तो उनके जो पार्टनर थे उनका स्वभाव बहुत ही ज़्यादा ऐसे एग्रेसिव था, बहुत ऐसे मतलब कर डालना है, मार डालना है, हो जाएगा नहीं हो जाएगा टाइप्स। और विट्ठल वॉज अ कंट्रोलिंग, तो एक आग था और एक पानी था। सो विट्ठल वॉज ऑलवेज लाइक भाई हो जाएगा, and that is what I understood from Vitthal. Again one more thing thing that I understood from Vitthal is the hard work, वो बहुत ज़रूरी है। मेहुल सुरती मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं, सूरत के हैं, और हिलारो नाम की एक नेशनल अवार्ड फिल्म अभी अभी आई है, बहुत सारी गुजराती फिल्मों का म्यूज़िक करते हैं, वैसे भी बहुत ग्रेट म्यूजिशियन है, और अभी हिलारो का म्यूज़िक किया है। मेहुल से मैंने बहुत समय से मैं मेहुल को जानता हूँ, लेकिन पहले से ही उसके अंदर एक एसेंट्रिसिटी है, एक मैडनेस है। जैसे वो कोई ट्रैक बनाने, मैं मेहुल से आज ऑनलाइन सबके सामने माफ़ी चाहता हूँ कि एक प्ले में उन्होंने मेरा म्यूज़िक किया था और उसके मैं उनको पूरे पैसे आज तक नहीं दे पाया हूँ, लेकिन Mehul, it's my promise that whenever I have that extra earned money I am going to pay you back. Love you Mehul. Mehul से मैंने सीखा है madness of an artist, eccentricity of an artist, where if he starts making a, a, a track and he wants something like, मुझे एक एग्जांपल याद है कि हमको एक पर्टिकुलर साउंड चाहिए था, तो उस साउंड के लिए उन्होंने क्या किया कि अपना लाइटर लिया और उस लाइटर से अपने पीसी के स्क्रीन पे उन्होंने मारना शुरू किया और उससे एक डिस्टिंक्ट साउंड निकल के आया, and he use that sound. That is what I love about Mehul, his madness, his eccentricity and his passion for his uh, music. So these are the people that, तो मैं ये मैंने इसलिए ये सारी बातें डिटेल में बताई क्योंकि आप भी अगर ध्यान से आइडेंटिफाई करेंगे तो आपको वो सब लोग मिलेंगे, वो सारी पर्सनालिटीज मिलेंगे जिनके एट्रीब्यूट्स आपके अंदर आए हैं और वो एट्रीब्यूट्स आपको हेल्प करेंगे। आप मेहुल का, जैसे मैं मेहुल के बारे में बता रहा हूँ, तो अपने कैरेक्टर में मैं मेहुल का एक एट्रीब्यूट यूज़ कर सकता हूँ, एक विट्ठल का यूज़ कर सकता हूँ, एक ज्ञान सर का यूज़ कर सकता हूँ, एक निसार भाई का यूज़ कर सकता हूँ। जितने भी लोग मेरे अराउंड हैं उनके एट्रीब्यूट्स को मैं यूज़ करके अपने कैरेक्टर में डाल सकता हूँ। So it is very important that when you meet personalities, you your observation, I have spoken about it in my third or fourth session, that when you observe somebody, just don't see, just don't understand, but replicate them. I have done in my little ways to replicate these people, and that is why I know what I have learned from them. Okay, so this is how you, you know, you, uh, go through and explore the personalities which are stored in you. Now सबसे इंपॉर्टेंट आज का एक्सरसाइज, पहले तो बिलीफ और कन्विक्शन को समझ लेते हैं। बिलीफ क्या है? बिलीफ यानी किसी भी बात में आपका संपूर्ण विश्वास, आपका पूरा भरोसा किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी एक्शन में, उसको बिलीफ कहते हैं। और जब ये बिलीफ बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है, जब आप उस बात को हंड्रेड परसेंट मान चुके होते हो, जब वो आपका बिलीफ जो है बिल्कुल कॉन्क्रीट हो जाता है, तो दैट बिकम्स कन्विक्शन। और बिलीफ कहाँ से आता है? प्रैक्टिस से आता है। लेकिन मेंटल प्रैक्टिस के साथ, because we are an actor, we are going to act. Acting means to do, करना है। What your character speaking is not going to say everything about your character, but whatever your character is doing, जो कर रहा है उससे आपका कैरेक्टर बहुत कुछ कह जाएगा, बहुत कुछ कम्युनिकेट कर जाएगा। So belief and conviction should not be achieved only psychologically, but physically also, practically also, in actions also. So there is a very simple exercise that we all can do sitting at your home in very comfortable, uh, environment. I have two props to do this exercise only. The first prop is this glass, second prop is this bottle, and third prop is me, myself, my psychology and my physicality. So what I am going to do is, first I am going to have an experience of having a glass and putting water into it, right? So first of all, I will remove this cap because it is not going to help me. So I have kept my cap aside because I have the limited frame and I need to show it in that way. But your exercise could start from opening the, the cap. So you have complete feel of opening the cap, then you put it aside, then you hold the bottle. You, because you have trained your senses of touch, you know the temperature of the bottle, you know the weight of the bottle, and then you have the glass. Now you know the temperature of this glass, you have perceived these objects completely, and then you pour the water in the glass and you know how you how much have you poured, and then you drink water from this glass.
You saw, you felt the water going on in your body from your mouth. You you understood the taste of the water, the smell of the glass, right? You did everything, you understood everything. Now I'm going to go silent and do this, and then I'll show you the next step of belief and conviction. Okay, so I have this glass and bottle, and now I'm going to be silent. I'm not going to speak anything. I'll do this activity and then I'll speak. Done. अब मेरे सेंसेस में, मेरी मेमोरी में ये बॉटल का वेट, ग्लास का वेट, ग्लास का टच, पानी, everything is there. Now I have to convince myself, I have to believe, I have to create a belief in me without glass or bottle, and I should be able to do this. So now I'm going to go silent again and try to do this exercise. And because right now I people are watching me, because I'm in front of camera, I'm not, I am sure that I, I will try, but I may not be able to achieve it completely. But when you are alone and you do this exercise, you can go really close to 100% and you can achieve this. So now I'm going to do it without bottle or glass. So now here I start. That's it. I could, if I am being honest with myself, I was there 60%. I lost my concentration, my attention once when I was pouring the water. Otherwise, I could feel the bottle, I could feel the glass, I could feel the temperature of the glass, and I could remember, I could create the taste of the water in my mouth when I, I didn't have that. Similarly, when you are imagining things, they are not there.
They are invisible, they are not physically there. So when you imagine things and when you take yourself through those imagined things physically, you get closer to your belief. When you completely, your belief is strong, and then when you see, actually feel the bottle 100%, and when you actually feel the glass 100%, I have told you before that ये मैं, मुझे कुछ भी प्रूव नहीं करना है आपको, आपको मुझे कुछ प्रूव नहीं करना है। It is all about being honest to yourself. इस एक्सरसाइज का मैं बिल्कुल आपको जज नहीं कर पाऊंगा कि आप सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो। It is the honesty that you have with yourself. अगर आप ऑनेस्ट है 100% तो आप ये एक्सरसाइज कंप्लीटली कर पाएंगे, and that's how you can increase the power of belief in you by creating the same experiences again with yourself. And when your belief is 1000%, when your belief is at optimum, you would be able to do it very purely, very correctly, and you will have those experiences with again. So keep doing this again and again and again, and you can choose multiple activities, small activities. जैसे मैंने कल आपको बताया था कि आप लाइफ में जो भी काम कर रहे हैं, चाहे खाना, नहाना, धोना, पीना, घूमना, चलना, बैठना, बात करना, सुनना, सूंघना, वो जितने भी चीज़ कर रहे हैं वो सारी चीज़ों पे अपना अटेंशन 100% ले आइए। Do everything at a time, one thing at a time. Whenever you are doing, for example, when you are talking, talk, when you are walking, walk, when you are listening, listen, when you are writing, write, when you are eating, eat, when you are going to potty, do the potty. Don't think anything else. And that's how you pay complete attention to your every action. And when you pay complete attention to every action, it is very, it gets very easy to recreate them on camera. क्योंकि आपको लाइफ में वो सारे एक्शंस जिनको आप, और धीरे-धीरे जब आप एक एक्शन को, सारे एक्शंस को, सारी चीज़ों को अटेंटिवली करना सीख जाते हैं, तो आप अटेंटिवली परफॉर्म करना भी सीख जाते हैं। तो वो दोनों तरह की प्रैक्टिस होती है इसमें, और इसलिए आपके actions in front of camera truthful होने लगते हैं। तो ये बॉटल वाला एक्सरसाइज जो मैंने आपको बताया बिलीफ और कन्विक्शन का, वो करके आप किसी भी एक्टिविटी को रिक्रिएट कर सकते हैं और अपने आप को प्रैक्टिस करवा सकते हैं बिलीफ की। जैसे कल मैंने इश्तियाक का एग्जाम्पल, इश्तियाक ने, इश्तियाक खान मेरे एक दोस्त है जिनका, अ, जिन्होंने मुझे एक वीडियो भेजा था, उस वीडियो का एग्जाम्पल साइट करते हुए मैंने कहा था that anybody who is your guide और a friend can show you the रास्ता, आपको रास्ता दिखा सकता है, उस रास्ते पे चलना आपको ही है। वैसे ही दूसरी बात मैंने बताई थी, you have to be your own guide, you have to be your own guru. अगर आप अपने गुरु खुद बन जाएंगे तो बहुत आसानी से आप अपने आप को सिखाएंगे। और अपना गुरु होने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने गिल्ट से ऊपर उठें, आप अपने गिल्ट को तुरंत माफ़ करें, अपने आप को तुरंत माफ़ करें, अपने आप को प्रेम करें, अपने आप को सुनना सीखें, अपने आप को समझना सीखें, तो आप अपने बेटर वे में गुरु बन पाएंगे, आप बेटर वे में अपने आप को समझ पाएंगे, आप बेटर वे में अपने आप को गाइड कर पाएंगे, क्योंकि हम और हमारा न्यूट्रल पर्सोना हमेशा हमारे साथ रहता है और वही हमको चलाता है। तो आज के सेशन में इतना ही, ज़्यादा नहीं बताऊंगा। कल के सेशन से हमारा डिटेक्टिव काम शुरू होगा। अब आप पूछेंगे डिटेक्टिव काम क्या है? डिटेक्टिव काम मतलब आपकी स्क्रिप्ट जो है आपने इस कैरेक्टर को करने के लिए चुनी है, जिसका वीडियो आप मुझे भेजेंगे और मैं आपको भेजूंगा। और मेरे सारे सेशंस के वीडियो नाव यूट्यूब के Rolexplore Studios पे पूरा प्लेलिस्ट अवेलेबल है। You can start watching from the first. And yes, lot of people are asking me on messengers and Facebook and Instagram and all that कि हम आपके सेशंस को किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं। Just give them a caution that whenever you do those physical exercises which are shown in prior sessions, अपना ध्यान रखें, ज़्यादा रिस्क न ले, ऐसे ना करें कि एक ही बार में कर डालें, आराम से करें, otherwise you can hurt yourself. So just take care of that, but you can share, you can spread, you can tell as many people you want to, क्योंकि शेयरिंग is caring. मज़ा आ रहा है मुझे भी देने में, आनंद आ रहा है, मैं बहुत कुछ सीख रहा हूँ। दूसरी मेरी एक बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है, खास करके शिवम और सार्थक को, जो लोग लाइव भी मेरे सेशंस देखते हैं लेकिन वो लोग प्रैक्टिस करते हैं तो मुझे क्वेश्चंस भेजते रहते हैं, पर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि प्लीज़ मुझे ये सारे क्वेश्चंस जो है आप जब ऑनलाइन सेशंस होते हैं तब पूछिए, क्योंकि बाकी समय में मैं अपने राइटिंग में बिजी रहता हूँ, मैं अपने और कामों में बिजी रहता हूँ। तब आप सवाल पूछते हैं तो एक तो मुझे मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ तो मुझे बुरा लगता है, तो मैं जवाब दे देता हूँ। लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि लाइव सेशंस में सवाल पूछिए, उससे दो फायदे होंगे कि आपके सवालों के जवाब एक टाइम में सारे मिल जाएंगे, और दूसरा आपके सवालों से बाकी जो लोग देख रहे हैं उनको भी बहुत फ़ायदा होगा, उनको भी इम्प्रूव होगा। बहुत बार इंसान के मन में समस्या होती है लेकिन उस समस्या को कैसे शब्दों में रखें वो नहीं समझ में आता है। तो यदि आपके सवाल होंगे तो वो सवाल बाकी लोगों के भी हो सकते हैं और उनको भी हो सकता है सोल्यूशन मिल जाए। मेरे पास सोल्यूशन नहीं होगा तो मैं उसके बारे में सोचूंगा और अगले सेशंस में बताऊंगा, उसके बारे में रिसर्च करके उसके जवाब ढूंढ के अगले सेशंस में बताऊंगा। लेकिन सवाल मुझे यहीं पूछे और आज मैं आप सबका बहुत आभारी हूँ। Thank you so much, आप सबने देखा। And you can always share this sessions with everybody and keep practicing, and that's how we'll reach to where we want to, and I'm sure we all are going to create great stuff or great videos, and we are going to create great characters, and those all characters are going to be very truthful. कल के एक्सरसाइज में कुछ और तरीके अपने स्क्रिप्ट को डील करने के। दूसरा, मैं कल के लेक्चर में बात करूंगा, कल के सेशन में बात करूंगा थॉट, इमोशंस और intent of your script, your lines. उसके बाद अभी भी परफॉर्म नहीं करना है। उसके बाद मैं कॉस्ट्यूम, मेकअप, स्पेस और टाइम के बारे में कल बात करूंगा कि वो और आपके कैरेक्टर का रिलेशनशिप कैसा होता है। उसके बाद आगे की जर्नी आगे करते चले जाएंगे। तब तक के लिए stay safe, stay home, enjoy yourself and love each other as much as you can, because that is the best thing that we can do. Love you all. God bless you. Thank you so much.